अस्सलाम वालेकुम। एक और लेक्चर के साथ मैं दोबारा आ गया और अभी हम आगे और छा गए ठा करके वाला काम करने वाले हैं। flask के साथ एक end to End project बनाने वाले हैं from zero until the end. Obviously मैं कोडिंग वन टू वन करके आपको नहीं दिखाऊंगा, कोडिंग की फाइल कोड्स आपको सारे प्रोवाइड कर दूंगा, बट कॉन्सेप्ट और कोर चीज़ें आपको समझाने वाला हूँ। इस एक machine learning ऐप के अंदर हम ज़ीरो से लास्ट तक सारे का सारा काम करने वाले हैं और इस ऐप को डिप्लॉय करने वाले हैं। This could be the basic project for you which you can add into your portfolio. Let's jump into it. आज की इस ऐप का नाम है house price prediction ऐप और इसका मैंने ऑलरेडी हाउस प्राइस प्रेडिक्टर एक नाम सजेस्ट कर लिया यहाँ पे खुद ही। तो डेटा हमारा जो है वो जेसॉन फाइल के अंदर मैंने यहाँ पे रख दी है। You can also have the same data set in any kind of data frame as well, लेकिन मैंने जेसॉन क्यों रखा है क्योंकि इट्स ईजियर टू रीड, क्योंकि इसके अंदर डिफरेंट इंस्टेंसेस मौजूद हैं। इस एक फाइल के अंदर आपके पास जो डेटा है वो कुछ इस तरीके से नज़र आ रहा है, ठीक है। ये डमी डेटा मैंने जनरेट किया और इसको मैंने डेटा के फोल्डर के अंदर रख दिया। अगला काम हमारा ये है कि हम model dot I P Y N B की फाइल बनाएंगे जो मैंने यहाँ पे बनाई है, या आप मॉडल डॉट पाई की फाइल बनाएंगे और डेटा के ऊपर मॉडल को ट्रेन करके सेव कर लेंगे, ठीक है। मैं क्या कर रहा हूँ, मैं model dot I P Y N B के अंदर डेटा को ओपन करके इसका मॉडल सेव कर रहा हूँ। अब आप गौर से देखें कि मैंने यहाँ पे सबसे पहले पांडाज ली, लीनियर रिग्रेशन का फंक्शन लगाया, पिकल को इंपोर्ट किया क्योंकि हमारे पास साइकिट लर्न हमने इंस्टॉल किया ऑलरेडी। तो हमने यहाँ पे डेटा को रीड किया, डेटा को रीड करने के बाद एक्स और वाई हमने रखे यहाँ पे, और हमने लीनियर रिग्रेशन को लगाने के बाद यहाँ पे पिकल से मॉडल को हमने यहाँ पे राइट बाइनरी के साथ सेव कर लिया। कैसे, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप इसको बताता हूँ। सबसे पहली चीज़ मैंने क्या किया है, मैंने ये वाला नोटबुक के अंदर ये इस तरीके से तीन लाइब्रेरीज इंपोर्ट कर ली। Then I can do this thing कि मैं अपने पास ये डेटा को रीड करके पेस्ट करूँ, समथिंग लाइक कंट्रोल एक्स, यहाँ पे मैं करता हूँ कंट्रोल we. तो यहाँ पे डी एफ डॉट हेड भी मैं कर सकता हूँ और ये डेटा मेरे पास इस तरीके से मौजूद है। तो बड़ी सिंपल लीनियर रिग्रेशन मैं यहाँ पे लगा रहा हूँ, एरिया इन स्क्वायर फीट और साथ में उसकी प्राइस हमने मेंशन की हुई है। आपका ये डेटा लाखों मिलियंस रोज पे भी डिपेंड कर सकता है, स्ट्रेटजी यही चलेगी जो यहाँ पे आपको बता रहा हूँ। यहाँ पे हमने रीड जेसॉन की है, आप सी एस वी फाइल भी कर सकते हैं और एक्सेल की भी कर सकते हैं, right. Now what you have to do, you have to define your X and Y, ठीक है। और मेरी आदत है मैं हमेशा एक्स बड़ा रखता हूँ, वाई छोटा रखता हूँ, just to be on the safe side, ठीक है। और ये जो है ये हमारा लीनियर रिग्रेशन का मॉडल है। सो हम इसे मॉडल कह देते हैं, मॉडल डॉट फिट इसे बोलेंगे, और यहाँ पे मैं यहाँ पे लिखूंगा मॉडल एज वेल, ठीक है। और ये जो कोड है house price prediction का, मैंने थोड़ा सा मॉडिफाई किया है, बट ओरिजिनल कोड गिटहब पे एक बंदे का, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको प्रोवाइड कर दूंगा। तो हमने क्या किया है, यहाँ पे एक्स वाई के अंदर डेटा सेव किया है, मॉडल लीनियर रिग्रेशन का लगाया और साथ में मॉडल डॉट फिट हमने यहाँ पे मॉडल को ट्रेन किया और ये हमने सेव कर लिया। ये चार प्रोसीजर किए। मैं जैसे इसको रन करूंगा, you will see a model dot pickle file here. ये पहले नहीं थी, मैं इसको डिलीट करता हूँ, आपको दोबारा से दिखाता हूँ कि ये गौर कीजिएगा, यहाँ पे एक फाइल अपीयर होगी। ये हमारे पास ट्रेंड मॉडल की फाइल है and these P K L या pickle files are important to train the model. मैं जुपिटर नोटबुक को सेव कर लेता हूँ। अब हमारी जुपिटर नोटबुक हमारे किसी काम की नहीं है, but we still need that अगर हमारे पास वर्क फ्लो को हम यूज़ करें। फिर हम अगला काम करेंगे, अपना जो स्टैटिक एक इमेज है बैकग्राउंड की, उसे रखेंगे। मैंने ये वाली डाली थ्री के थ्रू इमेज बनाई है and we can use that as a background image for our app. तो स्टैटिक्स के अंदर आप अपनी इमेज रख सकते हैं या कोई भी डिफरेंट किस्म के आइकन्स रख देंगे। टेम्पलेट के अंदर मैंने index dot H T M L की फाइल ऑलरेडी बना ली हुई है, विच लुक्स लाइक दिस, ठीक है। अब यहाँ पे एक तरीकाकार ये है कि हमारे पास प्रेडिक्ट हाउस प्राइस आ गया, एरिया एंड स्क्वायर फीट आ गया और prediction डॉट टेस्ट यहाँ पे हमारे पास आ गया। That means we can have these images like this. मैं स्टैटिक इमेज जो है बैकग्राउंड डॉट पी एन जी, ये मेरे पास शो नहीं हो रही, let's see, J P G इसको करते हैं और इसको मैं जे पी जी के अंदर अगर कन्वर्ट कर सकूं, J P J, and hopefully now it will work here as well. नहीं काम कर रही, चलो we will see that. So हमारे पास ये बैकग्राउंड डॉट जे पी जी जो फाइल है हमारे पास, ये यहाँ पे आ चुकी है। लेट्स सी ये क्यों यहाँ पे प्रिंट नहीं हो रही, I don't know, but we will have a look जब हम अपनी ऐप को देख लेंगे। ये हमारी ऐप है, बड़ी सिंपल सी। हमने यहाँ पे रेंडर किया Flask render template and request को, इंपोर्ट पिकल कर लिया क्योंकि हमने यहाँ से मॉडल को बुलाना है। नमपाई हमने क्यों ली, क्योंकि हमने अपनी जो वैल्यूज़ हैं उनको डिफरेंट किस्म की अरेज के अंदर कन्वर्ट करना है, ठीक है। हमने flask को स्टार्ट किया, हमने मॉडल जो है अपना रीड बाइनरीज करके ओपन कर लिया, मॉडल डॉट पिकल की फाइल, ये वाला मॉडल, ठीक है। अब ये बैकएंड पे हमने मॉडल को अपने को ओपन किया, फिर हमने अपनी ऐप को रूट किया, यानी कि index dot H T M L के अंदर हमारी जो ऐप है उसके अंदर रूट होगी। और ये ऐप हमारे पास बेसिक जो स्टार्ट है वो स्टार्ट करेगी index dot H T M L की, जो हमारे पास index dot H T M L की एच टी एम एल ऐप बनी हुई है, ठीक है। अब आगे क्या है, हमने फिर से रूट करना है और फॉरवर्ड स्लैश प्रेडिक्ट ये करना है मेथड पोस्ट, यानी कि अगर हमारे पास कोई बंदा कोई प्रेडिक्ट के बटन पे जो हमारे पास यहाँ पे मौजूद है प्रेडिक्ट प्राइस पे क्लिक करता है, then we will show some kind of output. तो इस वजह से इसको पोस्ट में रखा गया है, ठीक है। सो प्रेडिक्ट के अंदर मेथड is equal to post है, डिफाइन predict, predict क्या है, फीचर इंटीजर के अंदर हम लेंगे, ठीक है, for x in request form dot values. जो हम रिक्वेस्ट फॉर्म ले रहे हैं, जो यहाँ पे एच टी एम एल के अंदर हमारे पास बना हुआ है, यहाँ पे कोई बंदा अपनी फीचर्स देगा इंटीजर के अंदर। अगर वो इंटीजर होगा ठीक है, अगर वो इंटीजर नहीं होगा then we will convert that into an integer. Integer के अंदर वो फीचर देगा and then what we will do, we will actually reshape that feature into two dimensional array, ठीक है। फिर उसको क्या करेंगे, टू डायमेंशनल अरे क्यों चाहिए, क्योंकि हमेशा एक्स के लिए हमें टू डायमेंशनल अरे चाहिए होती है, अगर आपको बेसिक machine learning के लेक्चर्स याद हैं। फिर हमने क्या करना है, prediction करनी है model dot predict feature final, ठीक है। ये जो हमारे पास फाइनल फीचर था इसको प्रेडिक्ट किया, अब हमारे पास prediction आ गई है। अब हमने उसको prediction को index dot H T M L के साथ prediction डॉट टेक्स्ट के साथ हमने price of house will be this much in format integer prediction, यानी कि हमने एक मैसेज लिखना है ये वाला, इसके बाद उसकी प्राइस को हमने प्रिंट कर देना है। एट द एंड ये ऐप यहाँ पे हमने इसको यहाँ पे इस तरीके से रन करना है। अब इसको मैं कंट्रोल एस करता हूँ, टर्मिनल साहिब अपने ओपन करते हैं, यहाँ पे मैं लिखता हूँ python और साथ में मैं लिखता हूँ जीरो थ्री नहीं जीरो फोर लिखना है क्योंकि ये हमारी चौथी ऐप है, और इसके बाद स्लैश ऐप डॉट पाई मैं लिखता हूँ, इसे रन करता हूँ और अब हमारे पास मॉडल डॉट पिकल की फाइल वो कहते हैं मौजूद ही नहीं है। रीज़न क्या है, हमारे पास तो मॉडल डॉट पिकल की फाइल मौजूद है ना, यहाँ पे ये चेक करें मॉडल डॉट पी के एल हमारे पास मौजूद है, M O D E L dot P K L, लेकिन यहाँ पे ये कह रहा है कि आपके पास मॉडल डॉट पिकल की फाइल जो है वो मौजूद नहीं है। Let's see क्यों नहीं है। Pickle dot load open model dot P K L, model dot P K L, हमारे पास फाइल तो मौजूद है। Okay let's try again, python app dot py, हाँ it's not working, no such file और directory, file not found, open model dot P K L, file not found. चलें एक और काम करते हैं, यहाँ पे इसको रन करके देखते हैं। JSON does not exist, सारा कुछ तो पड़ा हुआ है यार, ये ऐसे क्यों कह रहे हैं। डेटा में हमारे पास जेसन है और हमने यहाँ पे कंट्रोल एक्स करके हमारे पास फाइल बन गई है model dot P K L, house price predictor के अंदर ही है। I see, now I understand कि क्या प्रॉब्लम है। ओके भाई जी, we have to go into that folder जहाँ से हम रन कर रहे हैं। So I have to go zero five इसके अंदर, इस फोल्डर के अंदर C D zero four, and now I have to run that file, otherwise नहीं चलेगी, क्योंकि ये समझ रहा है कि C D four, uh, zero four की डायरेक्टरी के अंदर पड़ा हुआ है, यानी कि उससे वन स्टेप, uh, पीछे पड़ा हुआ है ये सारा कुछ। Now it's fine, python app dot py, अब नहीं कोई भी एरर आएगा। कैसा जादू। तो मैं यहाँ से इसको रन करता हूँ, ये हमारी जनाब आला ऐप बन गई है। अब यहाँ पे मैं एरिया एंड स्क्वायर फीट देता हूँ, मैं कहता हूँ पंद्रह स्क्वायर फीट का एरिया, प्रिडिक्ट करो प्राइस को, तो वो प्राइस बता रहा है बाईस पाँच सौ, पंद्रह स्क्वायर फुट के एरिया की। अगर मैं इसको बासठ सौ स्क्वायर फीट करता हूँ तो प्राइस हमारे पास आएगी इतनी, ठीक है। And you can also expand this output box, आपकी अपनी मर्जी है, जितना मर्जी इसे एक्सपेंड कर लें। और यहाँ पे अगर मैं अठावन सौ स्क्वायर फुट की कोई चीज़ लेना चाहता हूँ तो मेरे पास प्राइस ये आ जाएगी। अब आप गौर करें कि हमने क्या करना है, मेन चीज़ क्या है। आपके पास जितनी इनपुट थी डेटा के अंदर उतनी ही आपके पास आउटपुट होनी, अ, जो फीचर्स हैं वो होने चाहिए when you have to train your model. आपको prediction के लिए भी वही चाहिए। फॉर एग्जांपल यहाँ पे डी एफ डॉट हेड मैं करता हूँ जस्ट टू शो यू, ये डी एफ डॉट हेड किया, हमारे पास दो फीचर थे, एक की बेस पे हम दूसरे को प्रेडिक्ट कर रहे हैं। सो हमारी ऐप भी एक की बेस पे दूसरे को प्रेडिक्ट कर रही है। अगर हम एक ऐसी ऐप बनाते हैं जिसमें मल्टीपल फीचर्स होंगे तो मल्टीपल फीचर्स की बेस पे दूसरी चीज़ को प्रिडिक्ट करेंगे। And that's what we are going to do in our upcoming lecture. तो आप देख सकते हैं कि फ्रंट एंड के पीछे आप बैकग्राउंड्स भी लगा सकते हैं, इसको डिफरेंट किस्म के कलर्स भी दे सकते हैं और एच टी एम एल के अंदर फर्दर चीज़ों को आप ऐड करके बहुत खूबसूरत भी बना सकते हैं। फॉर एग्जांपल ये ग्रीन है, इसको मैं डिफरेंट कलर में भी चूज़ कर सकता हूँ। लेट्स से मैं इसको कुछ इस तरीके से कलर दे देता हूँ, ये वाला, और ब्लैक की बजाय मैं इसको यहाँ से कुछ ग्रीन कलर दे देता हूँ। वाइट स्मोक कलर की बजाय मैं कुछ इसको इस तरीके का कलर दे देता हूँ। इसको कंट्रोल एस करता हूँ and let's refresh this, continue, और ये देखें आपके पास प्रेडिक्ट प्राइस के बटन का कलर चेंज हो गया। And this is how you can actually work on your idea, और उसके बाद आप इस पर काम कर सकते हैं।
I am hopeful कि आपको ये ऐप पसंद आई होगी एंड इस तरीके से वेब ऐप्स को हम बना के डिप्लॉय करना बहुत आसानी से सीखते जाएंगे। ये flask की एक एंड टू एंड बहुत बेसिक project मैंने आपको इस वजह से बताया कि आपके पास एक मॉडल डॉट पिकल फाइल होगी ना, आप कुछ भी कर सकते हैं, कुछ भी। And that's what we are going to do in our next apps. अपना ख्याल रखें, लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें अगर नहीं किया हुआ, लाइक का बटन दबा के दबा दें, दबा के। <laughs> और इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर के अंदर मिलते हैं। अपना ख्याल रखें, टेक केयर एंड अल्लाह निगहबान। अस्सलाम वालेकुम।